नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रीना कुमारी। हमारे YouTube channel gharelu nuskhe में आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ जिस नुस्खे से खांसी, sardi jukham, बुखार जितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो आप उसको दूर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आप आगे भी नए और असरदार टिप्स का लाभ उठा सके और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें मेरे नए वीडियोज़ को सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा अदरक। हमने अदरक का एक टुकड़ा लिया है। तो दोस्तों, इसे अदरक के बारे में सब लोग जानते हैं, खांसी जुकाम में ये कितना फ़ायदेमंद होता है। कितनी भी पुरानी खांसी हो, इस अदरक से बहुत ज़्यादा आराम मिलता है और तुरंत आराम मिल जाता है। तो इसे कैसे लेना है अगली वीडियो में बताती हूँ। तो चलिए सबसे पहले इसे अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए, हम यहाँ पे अदरक को कद्दूकस कर ली है। आप चाहे अदरक को कूट ले या आपको जैसा सरल लगे वैसा कीजिए, या तो आप कूट ले या फिर कद्दूकस कर ले। अदरक को कद्दूकस कर लिए और पहले मैं इसे साफ पानी से धोकर फिर मैं इसे कद्दूकस की है। कद्दूकस किया हुआ अदरक को हम इसे छन्नी में छान लेंगे। तो हम इसे दिखाते हैं कि कैसे छानना है। सबसे पहले इसमें कद्दूकस को छन्नी में डाल दीजिए और इसको एक चम्मच से दबा दबा कर इसका जूस निकाल ले। आप देख सकते हैं इस तरीके से हम कर रहे हैं, इसका जूस निकल आएगा। अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो आप एक छोटा सा कपड़ा ले सकते हैं सफ़ेद, तो उसमें भी आप आराम से छान लेंगे। आप रुमाल से भी छान सकती हैं, आपको जैसा सरल लगे आप कर सकती हैं, पर मैं तो छन्नी से बता रही हूँ। तो देखिए, मैं यहाँ पे जूस निकाल ली है। तो दोस्तों, ऐसा ही प्रोसेस से सारा जूस निकाल लेंगे।
तो चलिए मैं दिखाती हूँ इस तरीके से, आप भी निकाल लीजिएगा। देखिए मेरा जूस निकल गया है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सारा जूस निकाल लिया है अदरक का। दोस्तों अगर आपको ज़्यादा या कम जूस चाहिए तो आप अदरक की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं या घटा भी सकते हैं, यानी कि अदरक को ज़्यादा बड़ा नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ के ले सकते हैं। इसमें पानी नहीं मिलाना है, बिल्कुल सादा सिंपल जूस चाहिए अदरक की। देखिए कितना अच्छा जूस निकला है अदरक से। तो चलिए दोस्तों इसमें एक चीज़ और ऐड करना है, मैं आगे बताती हूँ वीडियो में, आप वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों आप इस प्रोसेस को यूज करेंगे अदरक को जिस तरीके से हम बता रहे हैं, तो दोस्तों सर्दी जुकाम बुखार आपको एक दिन में आराम मिल जाएगा। इस जूस में हम शहद को एक चम्मच ऐड करेंगे। देखिए हम इस तरह इसमें ऐड कर दिए और इसको अच्छे से मिलाइए जब तक यह मिक्स ना हो, यानी कि अदरक का जूस और शहद अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, क्योंकि शहद इसमें इसलिए डाला जाता है क्योंकि अदरक बहुत कड़वा होता है और इसे बच्चे एवं बड़े पी नहीं सकते हैं, इसीलिए इसमें शहद ज़रूर मिलाइए। तो आप बच्चे को इसका जूस इस तरह दे दीजिए, आपकी खांसी जैसी भी पुरानी से पुरानी होगी बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। खांसी, sardi jukham, बुखार में भी आराम हो जाएगा, तुरंत राहत मिलेगा। अगर आप बड़े लोग ले रहे हैं तो बड़े चम्मच से एक चम्मच भर कर ये दिन में तीन बार, यानी कि सुबह शाम दोपहर इसे ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे शेयर लाइक ज़रूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।